साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने MRS Study परिवार में। तो डियर, आज की इस वीडियो में मैं यहां पे बात करने वाला हूं आपका Bihar combined entrance competitive examination board BCECE board की तरफ से जारी की गई एक नई नोटिस और इम्पॉर्टेंट नोटिस के बारे में। तो यहाँ दिया गया important notice regarding UGMAC under graduate medical admission counselling के रिगार्डिंग यहाँ पे जो है दिया गया है, जो 2024 में Counselling कराया गया था। तो यहाँ पे बोला जा रहा है, जो नोटिस है आपका कल का है, यानी 23 सितंबर का आपका नोटिस है। तो चलिए सबसे पहले हम नोटिस देखते हैं कि क्या नोटिस में लिखा गया है, क्या नोटिस में बताया गया है। उसके बेसिस पे मैं आगे यहाँ पे जो है बातें करूँगा ताकि आपको जो है प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें जो है समझ में आ सके। तो यहाँ पे नोटिस जो है हमारा डाउनलोड हो चुका है और इस नोटिस के हिसाब से आपका जो है हम बात करने वाले हैं। तो ये नोटिस में आपका यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि माननीय उच्च न्यायालय न्यू दिल्ली द्वारा सिविल अपील संख्या अठारह हज़ार आठ सौ दो दो हज़ार सत्रह डॉक्टर भीम अंबेडकर विचार मंच बिहार बनाम सरकार और अन्य तथा संबद्ध एस एल पी संख्या अठारह हज़ार दो सौ चौरानवे दो हज़ार इक्कीस आशीष जनक बनाम राज्य सरकार, मतलब एक केस में कोर्ट में केस चल रहा था जिसमें तांती यानी तनवा जाति का जो है एससी कैटेगरी से एबीसी कैटेगरी में जो है उनको कर दिया गया है। तो जो Counselling आपका UGMAC का करवाया गया था पंद्रह सितंबर को, उसमें आपका जो है बोला गया था कि जो अपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में एससी अंकित किए थे उन्हें एडिट करने का मौका देते हुए एससी से एबीसी कैटेगरी में परिवर्तन करने का निर्देश दिया गया था, है ना। कब? पंद्रह सितंबर को। अब यहाँ पे बोला गया है कि जो अपने एप्लीकेशन फॉर्म में एडिट कर लिए हैं उनके आलोक में एससी के तीस कैंडिडेट द्वारा ईबीसी कैटेगरी में परिवर्तन किया गया है, जिसके कारण UGMAC 2024 के विज्ञापन संख्या में जो 21 अगस्त 2024 को मेरिट लिस्ट जारी किया गया था, है ना। 21 अगस्त 2024 को जो फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जारी किया गया था उसे यहाँ पे परिवर्तन होगा, है ना। जो मेरिट लिस्ट जारी किया गया था उसमें अब जो है यहाँ पे चेंजेस जो है आपके होंगे, ये यहाँ पे बोला जा रहा है। तो उक्त के आलोक में UGMAC 2024 से संबंधित सभी अभ्यर्थियों, चिकित्सा संस्थानों और सर्व साधारण को सूचित किया जाता है कि तांती यानी तत्वा तत्व तत्वा जाति के अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में 17 सितंबर से 18 सितंबर तक की अवधि में अपना आरक्षण कोटि को एससी से ईबीसी में सुधार करने के लिए जिनको भी मौका दिया गया था और जिन्होंने सुधार कर लिया है, उनका एक रिवाइज्ड रैंक कार्ड जो है आपका दिया गया है, जिसके बेसिस पे आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि वेबसाइट पे आपको उपलब्ध करा दिया गया है, है ना। वेबसाइट पे आपको उपलब्ध करा दिया गया है, आप अपना ले सकते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड दोनों का ही जो है आपका चॉइस का जो मेरिट लिस्ट दिया गया था उसमें आपका संशोधन किया जाएगा। तो संशोधित मेगा सूची के आधार पर राउंड वन और राउंड टू का Counselling की प्रक्रिया पुनः जो है आपका दिया गया है, जिसमें वैसे अभ्यर्थी जो फर्स्ट राउंड Counselling हेतु चॉइस filling किए थे और वे अपने द्वारा भरे गए Choices में किसी तरह का संशोधन करना चाहते हैं तो 24 सितंबर के 12 बजे से 25 सितंबर के 12 बजे तक जो है वो जो है चेंजेस कर सकते हैं, लॉक अनलॉक करके एडिट करके लॉक कर सकते हैं। और फर्स्ट राउंड का जो रिवाइज सीट अलॉटमेंट रिज़ल्ट है वो 27 सितंबर को जारी किया जाएगा और Online Counselling पोर्टल पे लॉगिन करके आप वो जो है रिवाइज्ड सीट अलॉटमेंट रिज़ल्ट जो है अपना डाउनलोड कर पाएंगे। और अगर वो उनको जो सीट दिया जाएगा वो सीट से वो सेटिस्फाई नहीं होंगे तो अपग्रेड करके वो अपना चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट शेड्यूल जारी किया गया फर्स्ट राउंड के लिए। बाकी सेकेंड राउंड का भी अपडेट नहीं दिया गया है, सेकेंड राउंड का भी आपको अपडेट दिया जाएगा। तो यहाँ पे बोला जा रहा है वैसे अभ्यर्थी जिनका revised first round seat allotment result द्वारा सीट आवंटन हुआ है परंतु किसी कारणवश वे अपने संस्थान में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाते हैं, तो चाहे वो अपग्रेड किए हों या ना किए हों, उनका जो सीटें हैं वो नल या Choices जो है जीरो कर दिया जाएगा और वो सेकेंड राउंड में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। यानी जिनको भी रिवाइज्ड अलॉटमेंट रिज़ल्ट के हिसाब से रिज़ल्ट आएगा उनको जो है उस संस्थान में जाकर जो है उनको अपीयर होना होगा और अपने आप को दिखाना होगा कि you are the same person those who are allotted in that institute. तो वो चीज़ें जो है आपको यहाँ पे डालना है।
और यहाँ पे इम्पोर्टेंट डेट्स आप देख सकते हो कि जो फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट रिजल्ट है 27 सितंबर को आएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन जो है 28 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक के बीच में आपका जो है यहाँ पे होने वाला है। बाकी इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स हैं आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इससे रिलेटेड सारी अपडेट, सारी जानकारी जो है आप तक पहुंच सके। Okay, thank you.